Hello students, welcome again to Lundbrit Ediment. हम लोग कर रहे हैं राजिस्थान माद्यमिक सिख्षा बोर्ड की हिंदी व्याकरण की बुक 9 से लिकर 12 तक की, जिसमें आज हम करने वाले हैं पर्यायवाची शब्द. पर्यायवाची शब्द जो हैं बहुत ज़्यादा important होते हैं आपके exam के लिए इन्हें हम समान अर्थ वाला शब्द भी कहते हैं, तो यदि आपके syllabus के अंदर समान अर्थ वाला शब्द भी लिखा हुआ है, तो उसका अर्थ भी पर्यायवाची शब्द से ही होता है. चलिए स्टार्ट करते हैं. सबसे फर्स्ट हैं अम्रित. अम्रित का पर्यायवाची जो हैं वो कौन-कौन है? सुधा, प्यूस, सोम, मदु, अमिय. अम्रित के पर्यायवाची हैं सुधा, प्यूस, सोम, मदु, अमिय. नेक्स्ट देखिए अगनी, अगनी का पर्यावाची है आग, अनल, पावक, जौला और कृशानू, कौन-कौन सा है, देखिए इसमें आग जो है, जौला जो है, वो आपको याद ही रहता है, और पावक, पौधन, अक, ठीक है, इससे बना पावक, तो ये आपको याद करना ह अनल, पावक और कृशानू, ठीक है, विशेज तोर के कृशानू जो है, वो किसका पर्यावाची है, अगनी का, तो बहुत अच्छे से इसको ध्यान रखिएगा, असुर, असुर का है दैत्य, दानव, दनुज, राच्चस और रजनी चर, तो सभी आपको पहले से ही याद रहते हैं, इसको ध्यान देना है आपको रजनी चर, रजनी चर यानि की रजनी यानि रात अचर यानि विचरन करने वाला, तो रात में जो विचरन करें वो कौन है, असुर, ठीक है, तो असुर का आपको पर्यावाची रजनी चर जो है वो ध्यान देना है, उसके बाद है अरन्य, अरन्य यानि जंगल, वन, कानन, जंगल, विपिन, अटवी और दाव तो यहां पर अरन्य, वन, कानन, जंगल, विपिन आपको याद ही रहते हैं अटवी और दाव, यह दो जो शब्द हैं यह आपको और ध्यान देने हैं अरने का परेवाची होता है अटवी और दाव ठीक है याद रखिएगा अरने का परेवाची अटवी और दाव आपको याद रखना है असुर का रजनी चर अगनी का कृशानू ये आपको याद रखने हैं next, जो आपको नहीं आते हैं, केवल आप उनको याद रखिए, क्योंकि आप जो पहले से ही पढ़ते आये हैं, तो वो तो आपके mind में पहले से ही रहते हैं, जो शब्द नए लग रहे हैं आपको, उनको आप note करते जाएए, उसके बाद है अतिथी, अतिथी यानि जो महमान हो और पाहुना, ठीके, किसके परएवाची है यह, महमान के, अतिती के, अंदकार का देखिए तम, तिमेर, तमस, अंधेरा तो देखिए तीनों में ही तम, तम और ये तम लगा हुआ है और अंधकार का होता है अंधेरा तो इससे भी आप इसको याद रख पाएंगे अंधकार का तम, तिमेर, तमस और अंधेरा तम, तिमेर, तमस और अंधेरा नेक्स्ट हैं अस्व, अस्व यानि घोड़ा, घोड़ा का परयावाची है घोटक, बाजी, सैंधव, क्योंकि देखिए सिंधू से आये थे हमारे देश में घोड़े, तो इसलिए नाम पड़ा सैंधव है तुरंग, घोटक, बाजी, सैंधव है तुरंग, किसके हैं अस्व गोड़ा के परयावाची, आख का है नयन, नेत्र, द्रग, लोचन, चक्षू, अक्षी, तो आख के परयावाची नयन, नेत्र, चक्षू तो आपको याद ही रहते हैं, यहाँ याद रखना है द्रग, द्रिग, लोचन, और अक्षी, किसके परयावाची हैं आख के, आख क पर आएवाची दुबारा से देखिए नयन नेत्र द्रिग लोचन चक्षु अक्षी नेक्स्ट है आकास आकास का है नभ व्योम गगन अंबर अनंत अंतरिक्ष आसमान और सुन्य ठीक है तो ये सब भी आपको याद ही रहते हैं आकास का देखिए नभ होता है व्योम होता है गगन, अंबर, अनंत जिसका कोई अंत नहीं क्या है अनंत अंतरिक्ष आसमान और वो सुन्य ये सब भी आकास के परियावाची है नेक्स्ट है इंद्र देवराज, देवेंद्र, सुरेज, सुर्पति, सुरेंद्र और वाशव ठीक है यादग नहें आपको देखिए देव क्याराज, देवेंद्र, सुरेज, सुर्पति, सुरेंद्र और वाशव ठीक है तो के इंद्र के जो परियावाची है वह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है एक्जाम में पुछा जाता है इंद्र के तो देवों के जो राज हैं वो देवराज हैं, देवों में जो इंद्र हैं वो कहें देवेंद्र हैं, ठीक है, और सुर, सुर में जो ईस हैं वो कौन है, सुरेस हैं, यानि सुर यानि की देवता, और सुर के पती, सुरपती कौन है, इंद्र ही है, सुरेंद्र हैं और वाश्यव हैं, इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा, इच्छा का है अकांग्षा, अभिलाशा, कामना, इहा और लालसा, तो इच्छा के दो ही याद रखने वाले महत्वपूर्ण हैं, इहा और लालसा, ठीके चार ओप्शन में से इन में से एक आ जाता है, तो वहा देखिए, इश्वर का है प्रभू, भगवान, परमेश्वर, ईस और जगदीश, तो इश्वर के प्रभू, भगवान, परमेश्वर, ईस, यहां तक तो आपको याद ही हैं, ऐसा मैं सोचती हूँ कि आपको यहां तक तो याद ही होंगे, क्योंकि अब तक आपने इनको और जगदीश, इन में से इंद्र का परयावाची कौन सा नहीं है, तो confused हो गए, तो इसलिए याद रखना है, इश्वर का परयावाची है, जगदीश, ठीक है, जगत, धन, ईश, जगदीश, ठीक है, जो की जगत का ईश है, जगत के जो भगवान है, वो कौन है, इश्वर, उत्सब देखिए, समारो, पर्व, जस्न, जलसा और त्योहार, तो ये तो आसान ही है, नेक्स्ट है, उत्ध्यान का है, बाग, बगीचा, उपवन और वाटिका, तो इसको भी याद रखिएगा, क्योंकि ये भी आसान है, उत्सब और उत्ध्यान जो है वो आसान है, अब देखिए, यहाँ पर कमल का, बहुत इंपोर्टेंट है कमल का, सरोज, उत्पल, कंज, पं और अमबुज, तो यहाँ आपने देखो एक चीज दिहान देनी है, सरोज में देखिए, क्या है, ज, यहीं कंज में क्या है, ज, पंकज में देखिए, अंत में है ज, नीरज में है ज, ठीक है, अमबुज में है ज, तो इस तरीके से आपको ये 4-5 जो है, वो याद ही कमल के क्यों क्योंकि जा का अर्थ होता है जल ठीक है कमल सरोज यानि की जो की जल में रहे और पंकज जो जल में रहे नीरज नीर का अर्थ ही होता है पानी तो पानी के अंदर जन्म लेने वाला कौन कमल ऐसे ही अंबुज ठीक है तो यह सब पानी के पर्यायवाची हैं कौन से सर, पंक, नीर, अंबु, ये किसके हैं? पानी के परियावाची हैं तो इसी के आगे ज़ यदि लगा दिया जाए, यानि पानी में जन्म लेने वाला अंबुज, नीर, नीरज, पंक, पंक में ज़ पंकज, कंज, सरोज तो ये सब किसके बन गए? कमल के बन गए, ठीक है? इसी तरीके से बादल का होता है बादल में क्या होता है? नीरज है, तो उसके यहां पर जा हटा कर आ जाता है दड़ ठीक है? द़ यानि देने वाला, तो जल जो देगा वो कौन है? बादल है इसी तरीके से अम्बुज में आता है अम्बुद यानि दा आ जाएगा ठीक है जा के बदले यदि दा आ जाए तो क्या होगा बादल के परयावाची ठीक है और यदि जा आ जाए नीर के यानि पानी के जो परयावाचीयों के पीछे यदि जा लगा हुआ आ जाए तो वो कमल के परहवाजी होंगे तो इस तरीके से भी आप ट्रिक के द्वारा इन्हें याद कर सकते हैं next कामदेव का देखिए मदन, मनोज, अनंग, रतीपती और पंचशर कामदेव का है मदन, मनोज, अनंग, रतीपती और पंचशर, ठीक नेक्स देखिए किरन, किरन जो है ये भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है परेयवाची, अंशु, मयूक, कर, मरीची और रश्मी, इसी तरीके से अंशु माली यदि आ जाए तो वो किसका परेयवाची होगा, सूर्य का, ठीक है, जिसने किरनों की माला को ले रखा है, तो वो कौन है, सूर्य, और यदि माला हटा दिया जाए और केवल अंशु आ जाए तो वो होगा किरन का परेयवाची, तो ऐसे कन्क्यूज करने के लिए एक्जामिनर जो है वो आप्शन में दे देता है, तो इसी तरीके से आपको शब्द जो है उसको समझ लेना है, जिसस तो कूल जो है, उसका किसका है, किनारा का परेयवाची, तट किनारा आपको याद रहते हैं, तीर कूल परियंत, ये तीनों आपको याद रखने हैं, किनारा का परेयवाची हैं, कपड़ा का देखिए, अंबर, चीर, वसन, वस्त्र और पट, उसके बाद है खल, खल का है ध धूर्थ, दुस्ट, दुर्जन, नीच, कुटिल और अधम, खल यानि की जो पीडा देए, परिशान करें ठीक है, तो खल का है, धूर्थ, दुस्ट, दुर्जन, नीच, कुटिल और अधम, तो यह तो सब ले आपको याद ही रहते हैं, नेगटिव सेंस में हैं ये सारे के सारे चलिए next देखते हैं बर्याएवाची next है खुसबु का सुर्भी, शौरब, सुगंध और सुबास ठीक है सु का अर्थ ही होता है अच्छा सु का अर्थ होता है अच्छा तो देखिए इन सभी में सु जो उपसर्ग है वो लगा हुआ है तो इससे भी आप पहचान सकते हैं और याद भी रख सकते हैं खुसबु का है सुर्भी, सौरब, सुगंध और सुबास नेक्ट देखिए गंगा, गंगा का बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है सुर्षरी, देवनदी, त्रिपदका, जानवी, भागी रती, देवापगा, मंदाकिनी और मोक्षिद दायनी नेक्स्ट है गनेश, गनेश के हैं एकदंत, गजानन, गजवदन, लंबोदर और विनायक परेवाची शब्द जो हैं वो इसले भी याद रखने होते हैं क्योंकि जब आप समास करते हैं और समास के अंदर जब आप बहुर विही समास को पढ़ते हैं तो वहाँ आपको यदि परेवाची याद हैं तो एक जटके से आप याद कर पाएंगे कि हाँ मैंने यहाँ पर इनके परेवाची पढ़े थे तो ये तो बहुर वी ही समास है ठीक है जैसे कि लंबोदर आ जाता है तो लंबोदर जो है वो बहुर वी ही समास है क्योंकि वो केबल एक पर्टिकुलर किसके लिए गनेज जी के लिए यूज किया जाता है ये शब्द ठीक है इसी तरीके से गजानन एकदंत गजवदन ठीक ह विनायक, तो ये सभी गनीज जी के परियावाची है, नेक्स्ट है गाय, गव, गव, गया, गया, सुर्भी, पैस्वनी और देनू, किसके हैं गाय के परियावाची, गव, गव, गया, सुर्भी, पैस्वनी और देनू, नेक्स्ट है ग्रह, मकान, आले, भवन, आवास, सदन और धाम तो यह तो बहुत ही आसान है ग्रह का नेक्स्ट है चंद्रमा का अब देखिए चंद्रमा का और जो आपने अभी किया था किरन का इन दोनों में कन्फ्यूज नहीं होना है तो इनको याद रखना है चंद्रमा का है राशी, चंद्र, राकेश, ससांक, मयंक, रजणीश, सुधान्सु। कमल का परयावाची, वारी के आगे जा लगा दिया, वारिज, कमल का परयावाची, अंबु के आगे जा लगा दिया, अंबुज, कमल का परयावाची, ठीक है, पयज, पय के आगे जा लगा दिया, तो ये भी हो जाएगा कमल का परयावाची, और इन ही जा के बदले यति दा नीरद, वारिद, अम्बुद, पयद, ये तो सब बादल के परेवाची बन जाएंगे, ठीक है? तो जल को आपको याद रखना है, तो इसी तरीके से जल का याद रखने से आपको बादल के और कमल के परेवाची याद हो जाएंगे. नेक्स्ट है जहर, गरल, विश और हलाहल, जहर, गरल, विश, हलालल, तलवार का देखिए, असी, खडग, करपाड और चंद्रहास, तलवार का क्या है? असी, खडग, करपाड, खडग और करपाड आपको याद रखना है, तलवार के हैं, असी और चंद्रहास, इनको आपको याद रखना है, तलवार के हैं, असी, खडग, कृपाड, चंद्रहास. Next है, तालाब. तालाब का देखी, सर, सरोवर, तड़ाग, पुषकर, जलाशे और ताल. ठीक है, तालाब का क्या है? सर, सरोवर, तड़ाग, पुषकर, जलाशे और ताल. नेक्स्ट हैं दिन, दिन के परैवाची हैं दिवस, वार और वासर। देवता के देखिए सुर्देव, अमर और निरजर। किसके हैं देवता के परैवाची। नेक्स्ट है नदी के परेवाची हैं सरिता, तटनी, आपगा, तरंगिनी, निम्नगा और निर्जर्णी अब इस सब्द को आपको यहां देखना है सब्द सुद्धी के लिए निर्जर्णी देखिए यहां पर रा जो है आधा रा वो जह के उपर है ठीक है और उसके बाद र से पहले है छोटी की मात्रा निर्जर्णी नदी, सरिता, तटनी, आपगा, तरंगिनी, निम्नगा और निर्जर्णी नेक्स्ट है नाव का है नौका, जलियान, तर्णी और पोत ठीक है नौका, जलियान, तर्णी और पोत किसके है नाव के परेवाची नेक्स्ट देखिए पवन, अनिल, बात, वायू, समीर, हवा और बयार, ये सब भी पवन के परेयवाची है, एक ही याद रखना है आपको, पवन का वो कौन सा अनिल, ठीक है, अनिल याद रखिएगा आप, बाकी बात, वायू, समीर, हवा, बयार, ये तो हम नॉर्मली यूज करते ही हैं इन शब नग, गिरी, महीधर, शैल, अचल और पहाड किसके हैं, परवत के परेयाए, वाची किसके हैं, परवत के नग, गिरी, महीधर, शैल, अचल और पहाड जो चल नहीं सकता, वो क्या है, परवत है, ठीक है, नेक्स्ट है, पत्थर, अब पत्थर का देखिए, पाहन, प्रस्तर पाषान और शिला अब पत्थर के पर्याईवाची देखिए यदि पाहन प्रस्तर पाषान और अचल दे दिया जाए और पुछा जाए इसमें से पत्थर का कौन सा पर्याईवाची नहीं है तो ध्यान देना है अचल जो है वो पर्वत का पर्याईवाची है पत्थर का नहीं पत्थर के हैं पाहन, प्रस्तर, पाशान और सिला, पत्थर के कौन से हैं, पाहन, प्रस्तर, पाशान और सिला, नेक्स्ट है पुस्प, पुस्प के हैं फूल, सुमन, प्रसून और कुसुम, ठीक है, तो ये तो हम छोटे सही पढ़ते आ रहे हैं, पुस्प के फूल, सुमन, और कुसुम, next देखिए, पुत्र, पुत्र का है तनय, तनुज, और इसी में यदि आ लगा दिया जाए, तनुजा, तनया, आत्मजा, सुता, ठीके, तो ये किसके हो जाएंगे, पुत्री के परयावाची हो जाएंगे, ठीके, तनय, तनुज, आत्मज, सुत, नंदन और लाल किसके हैं, पुत्र के परयावाची हैं, next देखिए, पुत्री के, तनय में आ लगा तनया, तनुज में आ लगा तनुजा, ठीके, बेटा में ई लगा बेटी, और सुत में आ लगा तो सुता, तो ये तो आपको बहुत आसान से याद भी हो गए होंगे, पुत्र का है तनय, तनुजा, बेटी और सुता, अब देखिए, बहुरा, बहुरा के, यानि मदुप, मदुप के परयावाची, तो देखिए, बहुरा का क्या है, मदुप, ब्रहमर, अली और मदुकर, ठीके, मदुकर, ठीके, मदु नहीं, मदुकर, मदुप, बहुरा, ब्रहमर, अली और मद मचली का है मेन, मतस्य, मकर और शपरी नेक्ट है माता, माता का क्या है मा, जन्नी, प्रसूता और धात्री अब देखिए यहाँ पर ध्यान देना है माता का पर्यायवाची होता है धात्री अब यहाँ पर इस्त्री के पर्यायवाची से इनको option में दे दिया जाएगा और वहाँ पर गलती हो सकती है तो ध्यान देना है कि माता का है मा, जन्नी, प्रसूता और धात्री नेक्ट है मित्र का सखा, साथी, सहचर और मेद तो मित्र के तो आपको याद ही रहते हैं सखा, साथी, सहचर और मेद तो जो जो difficult है केवल आपको उनको ही याद रखना है नेक्स्ट है मित्र के बाद देखिए मेग यानि की बादल का तो अब आपको ये समझ में आया होगा बादल का जलद, देखिए जल के आगे दालग गया, घन, नीर के आगे दालग गया, नीरद, वारी के आगे दालग गया, वारिद ठीके बादल तो है और पयोद ये भी दा लग गया ठीके और पयोद धर जिसने पानी को धारण कर रखा है तो ये किसके हो गए बादल के परियावाची हो गए नेक्स्ट है रावण दसानन जिसके दसानन है ठीक है लंकेस जो लंका का ईस है लंका के पती है और दसकंद रावण के परियावाची है दसानन लंकेस लंका पती और दसकंद राजा देखिए राजा के है नरिप, भूप, महीप, नरेश और नरिपती नरिप, भूप, महीप, सुनरेश और नरिपती नेक्स्ट है रात रात का है रात्री, रजनी, रैन, यामा, निशा, वामा और यामिनी तो यहाँ पर निशा चर दे दिया जाएगा तो गलती हो सकती है ध्यान देना है कि रजनी चर निशा चर ये किसके जो दैते हैं दानव जो हैं उनके परियावाची थे क्योंकि वो रात में विचरन करते हैं तो रात के हैं रात्री रजनी रैन यामा निशा वामा और यामिन नेक्स्ट है बानर बानर के हैं बंदर कपी मरकट शाखा म्रिग और हरि अब देखिए यहाँ पर शाखा म्रिग का अर्थ क्या होता है शाखा यानि की जो डाली होती है डाली पेड की वो और म्रिग का अर्थ हिरन या हरिन से नहीं है हिरन शब्द नहीं होता है हरिन शब्द होता है ठीक है म्री का अर्थ होता है जंगल और ग का अर्थ होता है गमन करने वाला ठीके तो जंगल में गमन करने वाला वो जानवर जो शाखा पर मिले कौन होता है वानर ठीके तो इस सब्द से आपको पता चला होगा कि वानर जो है वह है साखाम्रग भी कहते हैं वानर के परहवाची बंदर, कपी, मरकट, साखाम्रग और हरी शत्रु का देखिए रिपू, बैरी, दुस्मन और विपक्षी ठीके शत्रु का रिपू जो है वो आपको ध्यान देना है बैरी, दुस्मन और विपक्षी जो है वो याद ही रहते हैं तो शत्रु का क्या है रिपू शरीर का देखिए देह, तन और काया यह तो बहुत आसान ह तो शरस्वती के वानी और वीनाधारणी और वीनावादनी ये तो उनके साथ ही देखे जाते हैं सरस्वती मता के ठीके तो शारदा जो है वो यहाँ पर और वागीश्वरी ये आपको याद रखना है सरस्वती के वागीश्वरी और शारदा सरस्वती के वाणी वागीश्वरी वाणी धारणी शारदा और वीनावादनी नेक्स्ट है स्वर्ण यानि सोना कनक कुंदन हेम सुवर्ण कंचन सोना और हिरन्य ठीक है हिरन नहीं क्या है हिरन्य स्वर्ण कनक कुंदन हेम सुवर्ण क पंचन, सोना और हिरने किसके हैं स्वार्ण के पर्यायवाची नेक्स्ट है सागर अब सागर का भी देखिए उसी तरीके से जल की तरह ही आपको जो जल को धारण करे ठीक है जलदी, उददी, पयोदी, समुद्र, नदीश और वारेदी ठीक है तो यहां पर देखिए दुबा से मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो बादल का हमने क्या देखाता है जलद देने वाला अब हम क्या देख रहे हैं सागर का धारण करने वाला जिसने जल को धारण कर रखा है तो यहां पर भी जल के परयावाची जिसे याद हैं वो सागर के भी कर लेगा तो यहां पर धी उदधी, पयोधी, वारिधी और समुद्र और सागर तो है ये आपने याद किये इसके अलावा एक देखिए नदीश नदियों का जो इश है नदियों का जो स्वामी है वो कौन है सागर है सबसे विशाल होता है ठीक है तो सागर के प्रेवाची जो है वो भी आपको याद हुए होंगे जलदी, उदधी, पयोधी, समुद्र, नदीश और वारिधी नेक्स्ट है सिंग, सिंग का देखिए म्रिग राज, आप देखिए म्रिग राज का मैंने आपको म्रिग का अर्थ समझाया था कि म्रिग का अर्थ हरिन से नहीं होता हिरन से नहीं होता किस से होता है म्रि यानि जंगल से होता है गा यानि गमन करने वाला और राज यानि रा राजा वन्राज शेर और हरी किसके हैं सिंग के प्रयावाची तो सिंग के प्रयावाची आपको याद रखना है केसरी और हरी इन दोनों को याद रखना है ठीक है म्रग्राज वन्राज यह आपको याद ही रहेंगे सूरे का देखिए रवी भानू दिनकर सविता और दिवाक किसके हैं हनुमान के कपीश, अंजनिपुत्र, पवनसुत्र, महावीर, मारुत, बजरंग पली हस्त यानि हाथ, हाथ के पर्यावाची हैं हस्त, कर, बाहु, भुजा और पाणी, चीक है, तो हाथ का याद रखना है पाणी, वाकि आप याद ही रखेंगे हाथ कर बाहु और भुजा, इसके अलाबा पाणी जो है वो हस्त का पर्यावाची है next है हाथी, गज, कुंजर, हस्ती, मतंग और गयंद next है हिमाले, परवत राज है, नग राज है अब नग देखिए हमने किसका पड़ा था, पहाड का तो पहाड का जो राजा है वो क्या है, हिमाले है हिमगिरी, जो बिल्कुल हिम से बरफ से है, डका हुआ वो क्या है, हिमाले है, ठीक है, और परवतों का राजा है तो हिमाले का है परवत राज, नग राज और हिमगिरी तो इस तरीके से हमने आज परियावाची किये हैं next वीडियो में मिलते हैं, thank you